ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA एंड अपन आ गए हैं और एक सेशन में श्योर शॉट AFM 10 मार्क्स के। So guys stay subscribe because ऐसे बहुत सारी चीजें मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं which will ensure that your AFM या IBS पेपर 6 आप लोग बहुत स्ट्रांग हो जाए। प्लस कम टाइम में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन, दो तीन बार इसको बराबर से सुन लो and you will be through. मैंने और भी चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स फॉरेक्स डेरिवेटिव्स के डालना स्टार्ट कर दिए हैं। आपको कुछ स्पेसिफिकली चाहिए let me know in the comments and I will definitely get back to you and do share and like it अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। सो डिविडेंड EQUALISATION RESERVE के ऊपर क्वेश्चन आने का बहुत चांसेस है, ठीक है। इंस्टीट्यूट में पास्ट में एक दो बार पूछा है and it is a new, it was a new concept and it was introduced, so काफी अच्छा है। तो अब आपको मैं करवाने वाला हूं ये मेरे मैजिक बुक से। सो अगर आपके पास मैजिक बुक है वेल एंड गुड, ओपन कर लीजिए, नहीं है तो please order it right now because उसमें सारे concepts, formulas, theories and master sums एक जगह पे है which will be very helpful for you in your revision. Because अगर आपको दो से तीन रिवीजन करना है, एग्जाम टाइम पे वन एंड हाफ डेज में पूरा का पूरा पोर्शन कंप्लीट करना है, then this book is for you. कहां पे मिलेगा? नीचे आप लोग को कमेंट्स सेक्शन में मैं दे देता हूं link and definitely you can join it from there. But अगर नहीं है अभी सर तो हम क्या करें, तो Telegram में मैं ये अपलोड कर देता हूं, तो मेरे Telegram से भी आप लोग ये दो तीन पेजेस जो है वो आपको मिल जाएंगे and then you will be able to do it. तो चलो भाई, शुभ काम में देरी किस बात की, let's get started with this session. Full focus के साथ सुनना, दो तीन बार सुन लेना इसको at least, and trust me this concept will be thoroughly done for you. और क्या चाहिए बताते रहना। Till then let's start with the session. अब अपन लोग आ रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के ऊपर जिसका नाम है डिविडेंड EQUALISATION RESERVE. अब ध्यान से सुनना मेरे एग्जांपल को। तो बात कुछ ऐसी है कि से फॉर एग्जांपल मेरा, मैं और मेरा एक फ्रेंड है, वो पार्टनर है एक कंपनी में, कंपनी का नाम है से एस के लिमिटेड, मेरा नाम है संकल्प, मेरे फ्रेंड का नाम है, अ, कनन। तो हम लोग दोनों पार्टनर्स है 50-50%। तो फर्स्ट अप्रैल 2025 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक हम लोग की कंपनी ने एक लाख रुपए अर्न किए। हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है 50-50। सो कहना इसे 50,000 का प्रॉफिट मेरे पास आ जाएगा, 50,000 का प्रॉफिट उसके पास आ जाएगा, हो गया। हम लोग ने फिर नेक्स्ट ईयर वापस स्टार्ट हुआ, तो से वन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से हम लोग का नया ईयर स्टार्ट हुआ। वन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से लेकर थर्टी वन थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक टोटल कंपनी ने कमाया 4 लाख का प्रॉफिट। अब कहना इसे 50-50% ये भी डिवाइड हो जाएगा। अब इसमें मैं कहानी में ट्विस्ट डालता हूं। अब समझो फर्स्ट 6 मंथ्स तो हम दोनों ही पार्टनर थे, उसके बाद वाले 6 मंथ्स में हम लोग ने और एक पार्टनर को इंट्रोड्यूस किया, और वो जो मेरा पार्टनर आया, कहना इससे वो अभी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हम लोग का one third one third one third हो गया, बट ये कहना इसे फर्स्ट अक्टूबर से हुआ है। मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूं, यहाँ पे देखना जरा।
ये देखो आपके लिए बनाया मैंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल एग्जाम्पल। समझो एस के है, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है एस के, संकल्प और कनन का पार्टनरशिप वन फोर ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स में लेकर thirty, uh, fifty thousand, fifty thousand का प्रॉफिट दोनों ने बांट लिया वन फोर ट्वेंटी सिक्स को। फिर आगे बिजनेस कंटिन्यू किया वन टेन ट्वेंटी सिक्स तक, जब तक ये नया पार्टनर मिस्टर जेड नहीं आया तब तक वन लाख फिफ्टी थाउजेंड कमाया। अब ऑब्वियसली बात है ये जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है ये किसको बिलोंग करता है, ये कहना है इसे संकल्प और कनन को बिलोंग करता है। और बाकी का जो तीन लाख है जो वन टेन ट्वेंटी सिक्स से लेकर थर्टी वन थ्री ट्वेंटी सेवन तक हुआ है, कहना इसे that belongs to S K Z, one lakh one lakh and one lakh, ठीक है। अब सेम चीज होती है म्यूचुअल फंड में। अब देखना, तो एक लास्ट चीज मैं बोल रहा हूं। अब ये से एग्जांपल ईयर एंड में 4.5 लैक्स हुआ प्रॉफिट, क्या मैं ये 4.5 लाख तीनों पार्टनर में एस के और जेड में one lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand and one lakh fifty thousand divide कर सकता हूं क्या? आप बोलोगे नो सर, इसमें से जो स्टार्टिंग का वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है वो तो खाली अपने, अ, एस और के का है, तो आप वो जेड में क्यों डिवाइड कर रहे हो? एग्जैक्टली यही सेम चीज होती है गाइस, एग्जैक्टली यही सेम चीज होती है in case of mutual funds. Mutual funds में भी कोई ऐसा इन्वेस्टर होगा जिसने फर्स्ट अप्रैल को इन्वेस्ट कर दिया होगा, और कोई ऐसा इन्वेस्टर होगा जो फर्स्ट, फर्स्ट अप्रैल को इन्वेस्ट कर दिया, वो ऐसा कोई इन्वेस्टर होगा जो फर्स्ट दिसंबर को आएगा। अब अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, सो कहना इससे अप्रोक्सीमेटली एट मंथ्स हो गए। अब फर्स्ट दिसंबर को कोई एंट्री ले रहा है, अब जैसे ही कोई फर्स्ट दिसंबर को एंट्री लेगा तो आठ महीना से मैं इन्वेस्टेड हूं, वो जो इन्वेस्टर है वो फर्स्ट दिसंबर को एंट्री ले रहा है और म्यूचुअल फंड कंपनी फिफ्टींथ दिसंबर को डिविडेंड डिक्लेयर करता है, तो फिफ्टीन दिसंबर को तो जो भी म्यूचुअल फंड के, अ, इन्वेस्टर लिस्ट में उन सबको डिविडेंड मिलेगा। वो जो फर्स्ट अप्रैल वाला है वो बोलेगा अरे यार ये क्या बात हुई कि जो फर्स्ट दिसंबर को आया उसको भी उतना डिविडेंड और जो फर्स्ट अप्रैल से है उसको भी उतना ही डिविडेंड, तो ये तो गलत बात हो गई। यस सर, तो ऐसे सिचुएशन में there comes a concept called as dividend equalisation reserve, जहां पे बोला गया है कि ये जो फर्स्ट दिसंबर को इन्वेस्टर आ रहा है उसको अपन बोलेंगे भाई ये म्यूचुअल फंड कंपनी ने आठ महीने में जो भी डिविडेंड कमाया ना, चल वो तू एक्स्ट्रा देगा, जो नैव है उसके ऊपर एक्स्ट्रा देगा और वो डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व में जाएगा फॉर द इन्वेस्टर्स जो पहले से इन्वेस्टेड है। At the same time vice versa, अगर कोई इन्वेस्टर जो पहले से इन्वेस्टेड है और बीच में से निकल रहा है तो जितना टाइम वो इन्वेस्टेड था उतने टाइम का डिविडेंड इक्वलाइजेशन वो लेकर भी जाएगा। जैसे यहां पे मैंने एग्जांपल को कंटिन्यू किया है, अगर आप लोग नोट करोगे, आ, एक सेकेंड, हम्म, अगर आप लोग यहाँ पे नोट करोगे तो ये जब जेड आएगा ना हमारी कंपनी में, तो हम लोग बोलेंगे भाई ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो एस और के का है, ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो एस और के का है, तो जेड को बोलेंगे सुन हमारा जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है ना उतना शेयर ऑफ गुडविल जो अपन लोग मालूम है लाते थे, उतना शेयर ऑफ गुडविल तू हम लोग को लेकर आके दे दे, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट उसमें से जेड अगर वन थर्ड पार्टनर आता है तो वन थर्ड, तो one lakh fifty thousand divide by three, कहना इसे 50,000 हुआ, 50,000 को मैं एस और के में डिवाइड कर देता हूं, 25 25,000 जेड एस और के को as a part of goodwill दे देगा, 50,000 उसके जेब से गया, ताकि ईयर एंड पे जब डिवीजन हो 4.5 लाख का तो 1.5 लाख एस को, 1.5 लाख के को और 1.5 लाख जेड को जाएगा। And that is where because वो ऑलरेडी अपना शेयर लेकर आ गए 25 25,000 का, तो 50,000 उसमें से इफेक्टिवली माइनस कर दो तो बचता कितना है, 1 लाख जेड का, के का 1,75,000, एस का 1,75,000। लॉजिकली भी अगर आप करोगे तो ये 1 लाख और इधर इसका 75,000 तो 1,75,000 और ये इधर इसका 75,000 तो 1,75,000 एंड इसका 1 लाख। सो बेसिकली या तो जब जेड पार्टनरशिप में एंटर कर रहे हैं तब उससे गुडविल मंगा लो, या लास्ट में जब डिवाइड कर रहे हो तो एस और के को उसके पहले पीरियड का दे दो और एस के जेड को बचे हुए पीरियड का दे दो। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड कंपनी बोलती है कि सुनो, डिविडेंड EQUALISATION RESERVE इंट्रोड्यूस करो, जो बोलता है दैट बॉस जब आप एंटर कर रहे हो तभी आपका dividend EQUALISATION RESERVE which is called as goodwill लेकर आओ। We know that dividend is distributed by mutual fund company on a particular date. Suppose if an investor has purchased mutual fund just before the dividend date, he would get for full dividend even though he became the owner just few days before. एक दिसंबर को आया, 15 दिसंबर को डिविडेंड किया, वाह भाई तुम तो पूरा डिविडेंड ले गए। To avoid above disparity, as new mutual fund investor should ideally be not entitled to any share of mutual fund that arose before his entry. तो अपन क्या करेंगे, to compensate for the above an equalisation amount is added to the cost of each unit जब वो purchase करेगा, उसको बोलते हैं dividend EQUALISATION RESERVE. Therefore as per above concept the amount to be recovered at dividend equalisation from the investor is कितना इनकम अर्न किया उसने वो पीरियड में, वो आने के पहले, upon units before issue of units into number of units to be issued. Clear? So dividend equalization income calculated on above is added to the mutual fund income. So that is how the system works. तो वो जो भी लेकर आएगा ना इन्वेस्टर, म्यूचुअल फंड के इनकम में चली जाएगी और बाकी जो डिजर्व करते हैं उसको मिल जाएगी। Dividend equalization to be paid when investor sells his units before dividend date. So अभी अगर मैं जा भी रहा हूं तो मैं उतना डिविडेंड मेरा लेके जाऊंगा। उसके लिए मैंने क्लासिक एग्जांपल बनाया यार, आप लोग भी क्या याद करोगे, मस्त में ये बुक में एग्जांपल देखो, मजा आ जाएगा। देखो इनकम ऑफ फर्स्ट मंथ से 50 है, टोटल इनकम आया, सॉरी 250 का इनकम आया। अपन देखते हैं टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स है 50, तो कहना है इससे इनकम पर यूनिट 5 रुपए कमाया, तो income of first month 250 rupees का total income divide by number of units 50, तो 5 रुपए का इनकम पर यूनिट आया है यहाँ पे। एड डिविडेंड EQUALISATION रिसीव्ड, अब ये जो नया बंदा आ रहा है ना उसको मैं बोलूंगा कि भाई देख तेरे को मैं 10 यूनिट दे रहा हूं, ठीक है, जो हम लोग का पुराना इनकम है ना ऊपर वाला, उसके ऊपर 5 पर यूनिट हम लोग ने उतना इनकम कमाया है, तो तू एक्स्ट्रा 5 रुपया लेकर आ। तो 10 यूनिट जो आ रहा है उसके ऊपर 5 रुपया जो ऊपर अपन लोग ने यूनिट, अ, कैलकुलेट किया है, तो 50 rupees is what he will bring. समझ में आया?
जब तक वो ज्वाइन नहीं हुआ था तब तक टू टू फिफ्टी रुपीज का इनकम आया, फिर उसने उसमें टोटल 50 यूनिट्स थे तो 5 रुपए का इनकम पर यूनिट हम लोग ने कमाया। एड डिविडेंड इक्वलाइजेशन, जब कोई नया बंदा आएगा उसको बोलेंगे चल अभी तू भी ये 5 रुपया लेकर आ, तो 50 रुपया डिविडेंड इक्वलाइजेशन उससे ले लिया। वाइस वर्सा, जब कोई छोड़ के जा रहा है इनकम ऑफ सेकेंड मंथ और से 120 का इनकम कमाया, अभी 60 यूनिट्स आ गया तो 2 रुपए का इनकम पर यूनिट कमाया। अब जब वो जाएगा तब अपन लोग उसको बोलेंगे भाई तू जा रहा है, कितना यूनिट बेच रहा है, 5 यूनिट बेच रहा है, अब तक हम लोग ने 7 रुपया कमाया है वो तेरे को दे देते हैं, तो 35 रुपीज का हमारा टोटल आउटफ्लो हो गया। तो ऐसे एड लेस करके आपको टोटल पता चल जाएगा आपका पास कितना डिविडेंड इक्वलाइजेशन में पैसा आता है। और फिर बाद में कंपनी बोलेगी उसमें से कुछ अगर उसको डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करना है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद जो बैलेंस बचता है that will be called as your dividend equalisation balance. समझ में आया? अब यहां पे दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। एक है कैलकुलेशन ऑफ इशू प्राइस। जो भी अभी इन्वेस्टर नया आ रहा है फर्स्ट दिसंबर को, उसको अपन बोलेंगे तेरे को ओपनिंग नैव तो देना ही है, प्लस एंट्री लोड, अभी तुम लोगों को पढ़ा है एंट्री लोड तो उसको देना ही पड़ेगा भाई, एंट्री लोड तो देना पड़ेगा, वो भी देगा, साथ में तू डिविडेंड इक्वलाइजेशन का अमाउंट भी देगा। And at the same time अगर कुछ तेरा ओपनिंग नैव है जब तू जा रहा है तो जो नैव का बैलेंस है वो नैव का हम लोग तेरे को पैसा दे देंगे, बट जो बैक एंड लोड है वो माइनस कर देंगे। एट द सेम टाइम जो डिविडेंड इक्वलाइजेशन है वो तू तेरे को बिलोंग करता है, उतना डिविडेंड इक्वलाइजेशन मैं तेरे को दे दूंगा। समझ में आ गया एवरीबॉडी? सो यहाँ पे जब कोई खरीद रहा है तो उसको बोलेंगे चल ओपनिंग नैव भी दे, चल बैक, अ, फ्रंट एंड लोड भी दे, चल डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व भी दे। जब वो जा रहा है तो उसको बोलेंगे चल नैव का तेरे को पैसा दे दिया, बट उसमें से कमीशन माइनस कर दे, बट जितना डिविडेंड तेरे को बिलोंग करता है उतना मैं तेरे को ऐड करके दे दूंगा। क्लियर एवरीबॉडी? तो ये रिडेम्पशन प्राइस हो जाता है। एंड फाइनली जब आपको नैव कैलकुलेट करना होता है तो ओपनिंग नैव तो आएगा ही, प्लस जो भी पोर्टफोलियो अप्रिसिएशन उस बीच में हुआ है दैट विल बी टेकन, जो भी इनकम मिला है that will be taken, dividend equalisation जो रिसीव हुआ है, जो पे हुआ है, और उसके बाद कोई डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, ये सारी की सारी चीजें क्लोजिंग नैव पे आ जाएगी। And that's how your total NAV is calculated. Okay then, so time for me to say hasta la vista. कैसा लगा सेशन? ओके, सो आई होप आप लोग ने अपना अटेंडेंस दे दिया होगा, सब्सक्राइब भी कर लिया होगा और बेल आइकन क्लिक कर लेना सो दैट और नोटिफिकेशंस आते रहे। एंड, uh, मेरा एक न्यू बैच भी आ रहा है, मास्टर क्लास AFM, वो लाइव ज्वाइन करना है। Let's catch up there as well. 100 hours में पूरा का पूरा AFM with all concept, formulas and sums. Yes, we can do it. Hasta la vista. Keep smiling. Thank you so much.